बुआ, बुआ आपको तैका ने में बबन कर दिया शर्म ने यह उन लोगों को शर्म उन्होंने बेच खाई है शर्म होती तो तेरा बाप अपनी बेटी समान बाउप पर इतरे जुर्म करता शर्म होती तो तेरा भाई अपनी मा समान भावी की हिस्जत पर हाथ डलता क्या के रियू बुआ बेटे, बेटे मेरी आँखों के सामने गुमान अपनी भावी के साथ मूँ काला करने की कुछिच कर रहा था ये तो अच्छा हुआ कि शंकर आ गया ने तो अनर्थ हो जाता बहुत दुख दिया, बहुत दुख दिया उन्होंने बहु को बहुत दुख दिया इसलिए मैंने उसे कैसी छुड़ा दिया मैंने शंकर के साथ भगा दिया उसे ताता आपने मा समान भुआ को कैद करके काल कोट्री में बन क्यों कर दिया हमने तुम्हें बाल पोसकर इस दिन के लिए बड़ा नहीं किया था कि हमसे सवाल जवाब करने की चुर्रत करो ये तो मेरे सवाल का जवाब नहीं हुआ तुम्हारे सारे सवालों का जवाब तुम्हारी बुआ देगी पुछो इससे क्यों हमारे खांदान की बहु को उस शंकर के साथ भगा दिया पूछो इससे क्यों हमारे खांदान की इज़त के साथ इतना बड़ा अन्याई किया अन्याई नहीं नहीं किया है नहीं किया है बुआने इंसानियत के साथ नहीं किया है मस्तुम भावी के साथ ने आई किया है जो आपके जल्म के पिंजने में कैती उसे आज़ाद करवा कर गरन आदाता उस गरीब के साथ कितनी नाइंसाफी हुई पहले नाइंसाफी की ईशुर ने जो भाईया का सुक चीन दिया आपने सिवाए कोड़ो के आपने दिया ही क्या उसे आपने अगर तुम हमारे बेटे ना होते तो ठाकुर रनवीर सिंग के साथ की गई इस पत्तमीजी के चुर्म में हम तुमें गोली मार देते सिवाए गोली के आप देही क्या सकते हैं अरे डरी है उस भगवान से सबसे बड़ी गोली होते हैं उसके पास जो बेवक चलती है जिस तिन वो गोली चल गई न तो आपकी छूटी शाम से बना हुआ ये आलिशान महल सब चकना चूड़ जाएगा सब खतम हो जाएगा दाता समझाओ इस बेवकूफ को शहर की चार किताबे पढ़ने के बाद ये भूल गया है क्या हम सिर्फ इसके बाप नहीं ठाकूर रनबीर सिंग है इस से पहले कि हमारे अंदर का ठाकूर जाग जाए दूर कर दो इसे हमारी नजरों से हरे हम खुद दे रहना चाहते इस महल में एक दिन आप अपनी करदी पर पच्छाएंगे उस वक काफी देर हो चुकी होगी चल बोगा चल तेरे इस बेटे के पास ऐसा आलिशान महल तो है नहीं लेकिन इंसानियत की रोश्णी ज़रूर है इटे इस दूँ चच्हँ चच्हँ कोई बात नहीं इस खून को भेने दो ये खून उन जुल्मों का इसाब है जो जुल्म दाता ने इन मासुम गाउनों के साथ किया है तेरे शरीर का सारा खून भी तेरे बाप के किये हुए जुल्मों का हिसाब नहीं चुका सकता समझा मरो इसे अलो लुक जाओ अले खून हाँ भाईया मैलों की चमक दमक ने सच्चाई को पर्दे में चुपा रखा था वह ने वो पर्दा मेरी आंखों के सामने से अठा दिया है शंकर भाईया मैंने अपने पिता का घर हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दिया है मैं इस गाओं में इस गाओं का बेटा बन कर जीना चाहता हूं रावन के घर में राम ऐसा तो कभी नहीं हुआ है रभू तेरी लीला तुही जाने है तुलसी मैंने दाताश्री का घर हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दिया है ऐसा क्यों किया तुमने उनके जूटे अंकार के तारे बे रहकर मेरा दम कुटता था मेरी बुद्धी वरष्ट हो गई थी दिमाग में कीडे पढ़ गए थे मुझे कुटते ने काट लिया तो मैं पागल हो गया था क्यों किया मैंने इसा सारी जिंदकी एक एक पैसा जम करके हजार उरुपिया बनाया बोलू की पटी एक भट्टे में सारा पैसा ले गई और गई तुगई गई किदेर पता भी नहीं चल रहा हूं उसका कह दो ससुर जी कह दो कहने से बोजा हलका होता है हलका हो जाता है मेरे दिल पे बहुत बोज है तो किसी को बोलेगा थे नहीं बोलूगा आपकी कसम मेरे सीव भी नहीं लेगा ना बिलकुल नहीं लूगा मैं ना एक चक्कर पफस गया था सारी जिंदगी में ने एक एक पैस आपने मुझसे नहीं लिये थे मैंनी कब लिये थे आपने मुझसे लिये थे अपनी बेटी देने के लिए और ये मैंने पैसे लिये चुप रहने के लिए टिंग टिंग शंकर भाया चंता की कोई बात नहीं हम अपना ट्यूब वेल खुद वा लेंगे मैं अजी शेयर जाकर तूब वेल बनाओगे, देख लूँगा बच्च्चू तुम लोगों को प्राम प्यारी, अरे मेरी जलेवी, अरे मेरी धन्नो, आज मैं बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ, यह देख, मैं तेले लड़ू लेकर आया, मुझे रादा नाभी अभी बताया, कि तो मेरे बच्चे की मा बनने वाली है, लेकिन कितनी बुरी बात है, बेटे का और खाबर बारवाले थे, यह ले, लड़ू खा, लड़ू खा, यह क्या, खेती, यह कौन है, मुराम प्यारी नहीं, मैं चंदर मुखी हूँ, यह मेरे बाल, यह मेरे साड़ी, कितने सासो जी, सब्सक्राइब बशारा जाई, यह मेरे बशारा जाना नहीं, मैं आलगारे इसको कभी माफ ने करूँगा, यह करूँगा, अरे सासो जी माफ कर दो, एक बार मुझे महाफ कर दो सबसर्जी मैं टांगा चलाउंगा कराई घिसूंगा मिठाई बनाउंगा सारी कमाई आपके चर्लों में अर्फिस कर दूगा मुझे कर मुझे देने में आश तक दामाद की शकल में तुझे देखा है देखंवस कैसा है है मेरे जैसा हुआ है देघुकर दोखाज के लांगते कुठ हभी कितने हैं बिचाइब मैं रठेभ आपका दी Luckily अउनक मूण द्याङц वालन अवैं मेरे खायल में सबसे बहतर जमीन यहीं रही यहीं से पानी निकालना चाहिए लेखनों His ये जमीन तो दातागुरू की है ये जमीन दाताश्री की नहीं है ये जमीन गावालो की है हमारी है कुछ खुदेगा तो यही कुदेगा बस। शाबास, शाबास, शंकर, राम का नाम लेकर हो जाएं शुरूँ ओम श्री ग्रैशाय नमा, जैहो, साथियो, मैं कहता था ना, कि जिन्दगी एक सहली है, कभी दुश्मन कभी पहली है शंकर, करन, मेरे भाई, आईए गाउं, आईए गाउं, गुलामी की बेडियों से आदाद हो गया है, आदाद हो गया है, हाँ, आदाद सुनो करन, तुम बीच में मत आओ, ताता गुरू का आज मैं समझाता हूँ चंग के मैदान में लड़ने वाला हर सिपाई बराबर होता है, हर चंगर विया, ये सिपाई आपका कमज़ूर नहीं किस की इजाज़त से ये ट्यूब वेल हमारी जमीन पर खुदवा रहे हो? ये जमीन तो सबकी मा है दाता, और फिर अपनी जमीन पर ट्यूब वेल खुदवाने के लिए किसी की इचाज़त नहीं लेनी होती तुम्हारी जमीन, जिस दिन से तुमने हमारा घर छोड़ा है, तुम्हारे सारे रिष्टे तूट गए है, और तुम्हारे सारे हग चीन लिए गए है कि आपके चीनने से कुछ नी होता रातल शरी िस अमीर आपके पिताशरी की है यह पिताशरी का मैं पोता हूं कि रडा की जयागां पर को से कमोते को आप थो किया कि भी असी ताकत नहीं हमसे अमारी जंकी पुर्ण कर भी हम तुम्हें गोली मार देंगे यू बेल फिर भी खुदेगा हम ऐसा हर्गिस नहीं होने देंगे खुन की नदियां बाहा देंगे हम खुन के सेलाब में आप भी बह जाएंगे दाता गुरू आपकी सियात्तियों ने कववालों को बगावत पर आमादा कर दिया है अरे तो क्या इन लाठियों से दाता गुरू की बंदूकों का मुकाबला करोगे तुम लोग अरे ओ मूर्ख लाठी के सारे तो गांदी जी ने हिंदुस्तान को अंग्रेजों की घुलामी से आजाद करवाया और आज हम आजादी का ये जंडा इस गाउं में लहरा रहे हैं जैजनली ये भारत माँ खरे खरे मूग क्या देख रहे हो बूंदा लो इन सबको रुख जाओ मुझे मालूम था कि तुम ऐसी ही हरकत करोगे इसलिए पूरे बंदुबस्त के साथ आया हूं और सुना पिछली बार तो तुम जमानत पर छूट गए थे मगर आज कोई ऐसी घलत हरकत मत करना वरना अदालत तक जाने के लायक भी नहीं रहोगे समझे वक्त के साथ चलने में ही भला ही है ठाकुर सहाथ देख लूँगा तुम सबको अरे अब क्या देखोगे साथ यो बलो भारत मागी जड़े है कम क्कुक अब आज बस ठाकुर सहाथ बस्वक्यों गए मेरा हुकम है मारो मारो एए क्या करें तुम हटो मारने दो नफरत हो गई हमें अपनी जिंदगी से हमारा अपना ही खून गाउवालों के साथ मिलकर हमसे बगावत कर रहा है टाता यह सब उस शंकर की वज़े से हुआ है पहले उसने हमारे खानदान की बहु को अगवा कर लिया फिर उसी शंकर की बेहन की वज़े से हमारा अपना खून गाउवालों के साथ मिल गया है और हमसे बगावत कर रहा है लेकिन दाता वो यह नहीं जानता यह हम लोगों के क्रोद की आंदी जंकर की खानदान को तिनको की तरा बखेर देखी बजाओ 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 भायाओ बजाओ बजाओ भायाओ बजाओ बायाओ भी कर दो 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 कर ने हमारे खानदान की सत को तबा किया है यह शंकर की सत है आज मैं इसे परबात कर दूँगा नहीं वहा तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे यह शंकर की सत नहीं बलके मेरी इसत है और मैं अपनी इसथको अपनी आखो छोड़ तो वहाँ तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे चाहिए रुक चाह बैया मैं कहता मुझे बहात वठाउ अगर मेरा हाथ उठाए नै तुम बहात उठाएगा बहात उठाएगा अपने बड़े भाइब सब्सक्राइगा झाल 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 माय तेरे समनोस की सकनो तुमा लग, भयाँ! नहीं, जर नमची? के लग, लग! जर प्ज fluffी! जर हम जर दोशी! जर आक! करेंग करेंग कर अ करेंग, करेंग मुठर जया एंप एर एंप कर दो कर दो कर दो कर दो में मौट तरे मौट के बैलेट पीपर मौहर मैं लगा अ कर दो हमान को जैति कि एक एक गुना की सदा मिलेगी हां वट, वट कु मैं मरगाई मरगा राक्षस का बेटा मरगा गुमान परी खूश तुने मेरे जिसम पे कुलहरी मारके न मेरी आत्मा के सारे जखम भरती है चंकर परी चंकर चंकर भगवन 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 तुने से सुन्दर धर्ती बे तू दाटा गुरू और गुमान जैसे सैतान क्यों भेटता है मैंने हाँ हाँ मैंने गुमान सिंग को मार दिया अब कोई गिला नहीं कोई चिंता नहीं जो होता होने तो भगवन तुने भगवन मास्टर जी मास्टर जी यह यह खुन यह खुन नहीं भगले यह गाउं की आजादी का रंग है फीले लगा ले यार फाग उन आयो रहे फाग उन आई हो रहे छले मैं आपको डॉक्टर की बस ले चलता ह faj नहीं मेरी पास समय नहीं मेरी बाद सुन रहे मेरी असंग तबाह कर दी थी इस तो तूती थी उसकी मैंने अज उसे आज उसे मार दिया तुन एक बाद कर तू ताथा गुर को उत्ते की मौत मारेगा हाँ मासर जी मैं उसे कुट्र की मात मार हूँगा सुन जब कर मेरे भाई मेरी बाद मेरा पूछे न तो बैना तेरा भाई दूर देश गया है तेरे लिए एक राज कुमार लाने नीले घोड़े पे दूरा आएगा मासर जी फिर शेहना यह मजेंगी फिर उसके हाथों मेहनी रचेगी फिर वो डोली में बैठेगी जिसे एक कंदा तो देगा मासर जी टोली को दूसरा कंदा आप देंगे हाँ चली अगले तब तक तो तू मुझे कंदा दे चुका होगा ऐसा मत कहिए मासर जी ऐसा मत कहिए अगले मैं आया था जाने के लिए मैं जाता हूँ आने के लिए मैं आता रहूँगा मैं जाता रोंगा पर यही कहता रोंगा कि जिंदगी एक पहली है। कभी दुश्मन ricaी है। मस्रस जी जिंकर ढ़िए देख , देख मेरी जिंदगी आज रंगबरंगे कपड़ों में आ रही है। मस्रस जी मैं उसके साथ जाओंगा। मैं जाओंगा उसके साथ राहे माँ सबको मेरी रड़ अरे मार या डेंड तूने किसी का क्या घाड़ा था ते का जीजा गुरू मेरे बच्चे अरे मुझे मेरे बात सुन मत कर मत कर इतना जुलम इन गरिमों पर रोक दे ये खुन खराबा भगवान से डर ऐसा नहों कि कोई वर्ष चलाने वाला ना रहे हर्ट मेरे रास्ते से मैं तो तेरी लात परदाश कर लूगी मुरक लेकिन भगवान की लात से डर उसकी लात जब पड़ेगी न तो तेरे साथ जनम खराब हो जाएंगे ना शुकर गुजार औरत तुने बहु को घर से बगा कर मेरी इस्थ को मिट्य में मिला दिया मैंने गाउ का चपा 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 चान मारा लेकिन वो कमबकत हमें कहीं नहीं मिला लगता है आपकी दैशत के मारे वो और उसका कांदन गाउ छोड़ कर भाग गए हम जमेन से आस्मान तक उसे नहीं छोड़ेंगे वो कलंगरी जहां भी उसे ढूंड निकालो करन दाव में ता सन्नाठा क्यों चाया हुआ है लगता है दाताश्री का कैर इस काउं पर टूट पड़ा है भागो तुलसी जदी चलो जदी चलो जदी चलो शंकर भीया की चान खत्रे में तुम यहीं रुको मैं भी आता हूं मगर बाहर बहुत खत्रा है मैं तुम्हे ऐसे हालाप नहीं जाने हूं समझ दी कोशिश करो तुलसी मेरा जाना बहुत जरूरी है रुको यहां जाना बहुत जदी का बहुत जदी करो यहीं कि चानली, जल्ना अरे रीच कहीं की जाएगी कहा अरे खेलो इसे जाने ना पाईए उरे खांडान को ये खा गई है अरे काओ वालो अगर अपनी सलामती चाहते हो तो दो मिनुट में अपने घरों से बाहर आजाओ वर्ला अन्जाम जान लो हाँ तो ने अपने उजड़ी मांग में संदूर भरके हमारे खांदान की इस्दत को मिल्टी में मिलाया है मैं सारे गाओं वालों के सामने तेरा संदूर उजाड़के तुझे फिर से विद्वा बना दूगा वैसे तो पती के मरने के बाद औरत को विद्वा का जुड़ा पहनाया जाता है आज मैं तुझे पहले विद्वा का जुड़ा पहनाऊंगा और फिर तेरी आखों के सामने तेरे पती शंकर को मारूंगा पहना दीजिए इसे विद्वा का जुड़ा पहना जुड़ा इसका सुहाग जिन्दा है ठाकूर किस माई के लाल में हिम्बत है जो इसका सुहाग उजाट सके दाम है तो चला खुली चला जा लक्षमी अंदर चलिगा बादर मत बने जाओ अंदर सब्सक्राइब कि दो नहीं भाबी नहीं हमें दाता शीरी की गौली से नहीं बन रहा है अगर इस वक्त भी तुम लोग दर के घर में छुप गई ना तो ठाक और कजूल कभी खत नहीं होगा तुम तुम शेंकर के खास मिलने वाले हो शेंकर दाता गुरू के फोज से अकेले लग रहा है तुम भी मत करके मेरे साथ चलो बाबी जी मैं दरूर चलता मगर दाता शीरी की फोज के सामने हम क्या कर सकते हैं माफ करने बापी जी माफ करने दयाल दयाल अरे बुजदिलो इस तरह डर कर घर में चुप जाओगे तो दाता गुरू के गुलाम इसे कभी आजाद नहीं हो पाओगे बगावत के चिंगारी उठी है तो उसे शला बंजाने दो मेरे कहती हो बाहरो ऐसे डर जैसे कुछ रही होगा कुछ रही होगा चल बेटी मेरे साथ ये बुजदिल गाओवाने देर साथ का चलेंगे चलो मेरे साथ चलो बेटी खेरो हम भी आते हैं कि लु़र शोटिल तार साथ के लु़ जाबाबबदी मेरे साथ ये आँ पराओबदी आया बाबदी हो नार रु़र जाबदी नारा पारने पु़र्वर्पी पराहें बाल», उर्षचर्प। अप्राहें जाल, थे लु़र। लिख लो एक और नाम मरने वालों के लिस्ट में क्या चाहिए यह बंग मेरे को देड़े को ले अवे यार तु फिर मार खा क्या गया मार खाने वालों की लिस्ट में तेरा भी नाम नहीं नहीं पड़ेगा जागे मार कि लिजव यह इड़े वाल झाल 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 आपका शरी अभी भी वक्त है उतार देजे अपने दिमाग से ये बरबादी का चुनून कहीं ऐसा ना हो कि हमारे खांदान का नाम और निशान इस दुनिया से मिच जा है इस से पहले कि हमारे क्रोध का कहर तुछ पर टूट पड़े हमारी नजरों से दूर हो जा वक्त की नजाखत को संजो दाता शरी आपके खिलाब वगावत की ये चिंगारी अब शोला बन चुकी है और इन शोलों के लप्तों से अब नहीं बस सकते अब भी वक्त है छोड़ तो अपने एक हमंग को एक बार इन गावालों से माफी माफ कर तो देखो ये गावालों आपका हमेशा के लिए माफ कर देगे ए वबशी तुल्ची बेटिया कहां जा रही हो गेँ हो क्या जने दो आपको जाने को बर्बाद किया जलती हुई आग में तेल चिटकते का काम क्या है तुम्हें तु जाना चाहता है ना देख तुझे तेरे ससुराल वाले लेने आये है मामा अच्छा होता कि तुम पहले ही मर जाते कम से कम ये दिन तो नहीं देखना पड़ता मजा करने की तेरी बच्छपन की आदत नहीं गेरे करना अपने मामा पे हाथ उठाते है रे मामा हमारे खांदान की बरबादी का कारण तु है अगर तु मुझे छोड़ दे तो मैं तुझे बचन देता हूँ के राम बली करे मैं कहाँ चोड़ कर तीरत यात्रा पर चला जाओंगा रे तीरत यात्रा करने का बहुत शौक है ना तुम्हें बहुत शौक है बहुत अब है तुम्हे भेज देता हूँ अब आई आच आप शॉड़ कर दो हुआ झाल झाल I I कर दो क्यों आरव हुआ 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 और अ और टोज जए ऐक चृच्ट त o ड ख हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ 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 है बाबा हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है